स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते दवाइयों के बारे में, बीमारी के बारे में तथा बीमारी के इलाज के बारे में पूरी जानकारी। आज के इस video में जिस दवा के बारे में बता रहा हूं उसके बारे में आपने ही मुझे डिमांड की है कि सर उस दवा के बारे में बताइए, और वह दवा का नाम है multivitamin tablet. वैसे तो multivitamin tablet कई अलग अलग प्रकार की अवेलेबल है, लेकिन जो ज़्यादातर प्रयोग में लाई जाने वाली multivitamin tablet है उसमें दो प्रमुख है, एक तो a to z tablet तथा दूसरी zincovit tablet. हालांकि इनमें थोड़ा बहुत डिफरेंस है, लेकिन ज़्यादातर सिमिलरिटी है, सेम multivitamin ही विटामिन मिलाए गए हैं, इसीलिए इन दोनों के साथ में कई अन्य multivitamin tablet की भी पूरी जानकारी इस video में हम जानेंगे, जैसे कि किन किन स्थितियों में multivitamin tablet लेनी चाहिए, जिसमें 10 से ज़्यादा प्रकार की यूजेज मैं आपको बताऊंगा, क्या क्या multivitamin मिनरल्स इसमें मिलाए जाते हैं, इसकी कितनी मात्रा कितने लंबे समय तक लेनी चाहिए, साथ ही यदि किसी को साइड इफेक्ट होते हैं तो क्या हो सकते हैं, और इसके अलावा कई अन्य महत्वपूर्ण बातें। इसलिए video को अंत तक देखें जिससे पूरी जानकारी आपको multivitamin के बारे में मिल सके। साथ ही मेरे चैनल पर पहली बार है, video पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को subscribe करने के साथ video को Like और share करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका होस्ट मोहित दाधीच, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। Multivitamin tablet इस नाम से ही पता चल रहा है, इस टेबलेट में एक से ज़्यादा अलग अलग प्रकार के विटामिन्स मिले गए हैं और विटामिन के अलावा इसमें मिनरल्स भी मिलाए जाते हैं। क्या क्या composition इसकी होती है, कौन कौन सी टेबलेट होती है, उसे हम जान लेते हैं। जो टेबलेट इस video में हम कवर कर रहे हैं, जैसा हमने जाना था कि a to z tablet तथा zincovit tablet, इन दोनों को कवर कर रहे हैं। इनकी अगर composition की बात करें तो इसमें विटामिन ए, विटामिन बी, जिसमें vitamin B one, B two, B three, B five, B six, B twelve सभी होते हैं। इसके अलावा विटामिन सी, विटामिन ई, ये सभी तो विटामिन इसमें होते हैं। इसके अलावा जो मिनरल्स है उसमें आपको कॉपर, जिंक, मैग्नीशियम, सिलेनियम ये सभी मिल जाते हैं और इन सभी की लिस्ट आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। और स्ट्रेंथ के साथ मैं स्क्रीन पे आपको इसकी लिस्ट दे रहा हूँ। ये सभी जो कॉम्बिनेशन होता है ये इन दोनों कैप्सूल का होता है, टेबलेट का होता है। और जो multivitamin tablet होती है ऑलमोस्ट यही composition रहता है। हो सकता है एक दो इसमें एक्स्ट्रा मिनरल्स ऐड कर दे या एक दो विटामिन इसमें कमी कर दे, स्ट्रेंथ ऊपर नीचे कर दे, लेकिन यही सिमिलर इसका composition रहेगा। अगर इस composition की टेबलेट की प्राइस की बात करें कितने रुपए मिल जाती है, तो इसकी जो प्राइस होती है प्रति टेबलेट छः रुपये से लगाकर आठ रुपये एमआरपी में रहती है। ये एमआरपी ब्रांड टू ब्रांड अलग हो सकती है, लेकिन ऑलमोस्ट इसी प्राइस में आपको मिल जाती है। और जो multivitamin tablet होती है ज़्यादातर पंद्रह टेबलेट की स्ट्रिप पैकिंग में आती है और कुछ कंपनियां दस टेबलेट स्ट्रिप पैकिंग भी इसकी निकालती है। अगर यहाँ पे multivitamin tablet की यूजेस को जाने, किन किन स्थिति में इसका प्रयोग लिया जाता है, किन बीमारियों में दिया जाता है, तो जैसा कि ये multivitamin tablet है, अलग अलग विटामिन का composition है, तो यदि किसी व्यक्ति के शरीर में किसी भी कारण से विटामिन सी कमी हुई हो, उसको न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी हो गई हो, किसी विटामिन की डेफिशिएंसी हो गई हो, तो उस समय पोषक तत्वों की कमी को दूर करने के लिए, विटामिन की कमी को दूर करने के लिए इस टेबलेट को मरीज को दिया जाता है। साथ ही किसी मरीज को वीकनेस, शरीर में कमजोरी लग रही हो, तो यह टेबलेट दी जाती है। किसी व्यक्ति को थोड़ा बहुत काम करने पर भी थकान आ जाती हो, साथ ही उसके हाथ पाँव या पूरी बॉडी के मसल्स में रेगुलर पेन रह रहा हो, जो पेन किलर लेने पर अच्छी तरह से ठीक नहीं हो रहा हो, तब भी यह टेबलेट उन्हें दी जा सकती है। किसी व्यक्ति को अल्सर, छाले हो गए, चाहे ये छाले मुंह में हो या गले में हो, दोनों ही छालों को ठीक करने के लिए यह multivitamin tablet बहुत ज़्यादा प्रयोग लाई जाती है। किसी व्यक्ति का अगर स्टेमिना कमज़ोर है तो स्टेमिना को बढ़ाने के लिए इसे दिया जाता है। और इस टेबलेट का प्रयोग जो हैवी एंटीबायोटिक होती है, एंटीबायोटिक के साथ में भी दिया जाता है, क्योंकि जब हैवी एंटीबायोटिक दी जाती है तो हमारे शरीर में विटामिन का लॉस होता है, मिनरल्स का लॉस होता है, तो उसको रिकवर करने के लिए, साथ ही उसके कुछ साइड इफेक्ट है जैसे छाले हो जाना या आपको दस्त लगना, उनको कवर करने के लिए यह टेबलेट साथ में दी जाती है। इस टेबलेट का प्रयोग एनीमिया में भी किया जाता है, और वह एनीमिया जिसमें आरबीसी की कमी हो गई हो, आयरन की कमी हो, हीमोग्लोबिन कमी हो, उसमें नहीं दिया जाता। जो आरबीसी की कमी है उस एनीमिया में इसका प्रयोग लिया जाता है। किसी व्यक्ति के हेयर फॉल हो रहे हो, बाल किसी के झड़ रहे हो, तो झड़ते हुए बालों को रोकने के लिए भी सपोर्टिव मेडिसिन के रूप में इसका प्रयोग लिया जाता है। कोई पेशेंट है, कोई व्यक्ति है जिसकी उम्र 50 से ज़्यादा हो गई, 50 साल से ज़्यादा हो गया, तो उस समय व्यक्ति की डीजनरेशन की स्थिति शुरू हो जाती है। जो शरीर के अंग है वो कमज़ोर होने लग जाते हैं, जो विटामिन शरीर द्वारा बनाए जा रहे हैं वो कम कम हो जाते हैं, तो उनको रिप्लेस करने के लिए यह टेबलेट उन्हें रेगुलर बेस पे दी जाती है। कोई पेशेंट है जो डायबिटीज़ का पेशेंट है, मधुमेह का रोगी है, तो उसमें भी जो शरीर के अंग है वो कम हो जाते हैं, ज़्यादा विटामिन बॉडी से बाहर निकालते हैं, तो उनको रिकवर करने के लिए भी यह टेबलेट दी जाती है। और इस टेबलेट का प्रयोग किसी व्यक्ति को हाथ तथा पाँव में जलन की समस्या या पूरी बॉडी में जलन की समस्या लग रही हो, जो ज़्यादातर देखा गया विटामिन की कमी होने के कारण होती है, तो उस समय भी लिया जाता है। और last but not the least, इस टेबलेट का प्रयोग जो रनर हैं, जो वर्कआउट करते हैं, जो अन्य गेमिंग वाले व्यक्ति हैं, उनको स्टेमिना बढ़ाने के लिए भी दिया जाता है। इसको लेने से व्यक्ति का स्टेमिना भी बढ़ता है। इस तरह से इसके यूज 10 से ज़्यादा प्रकार के लिए जाते हैं जो मैंने यहाँ पे कवर किए। और हो सकता है इसके अलावा भी किसी अन्य बीमारी, किसी अन्य स्थिति में आपके डॉक्टर या आपके फार्मासिस्ट इसका प्रयोग ले। जैसा कि यह दवा एक multivitamin दवा है, तो यह टेबलेट बिना डॉक्टर की सलाह डायरेक्ट मेडिकल स्टोर पे एज ओटीसी प्रोडक्ट ली जा सकती है, जिससे आप अपने अनुसार ही सेवन कर सकते हैं। लेकिन मेरा एक सुझाव रहेगा, इसको एक बार अपने फार्मासिस्ट या डॉक्टर को पूछ कर ही लें, जिससे कि प्रॉपर डोज आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आपको बताई जा सके। अगर यहाँ पे इस multivitamin tablet के साइड इफेक्ट की बात करें, क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं, तो जनरली इसके साइड इफेक्ट नहीं देखे क्योंकि विटामिन कॉम्बिनेशन टेबलेट है, मिनरल्स की टेबलेट है, साइड इफेक्ट नहीं होते। लेकिन फिर भी यदि आपको साइड इफेक्ट के रूप में गैस्ट्रिक इरिटेशन होना या स्किन पे रैशेस होने जैसी समस्या लगे तो एक बार आप डॉक्टर से कंसल्ट करें। या इसके साथ में आपको यूरिन में येलोनेस लगे, यूरिन में ज़्यादा स्मेल आए, पसीने में स्मेल आए, आपके स्टूल में स्मेल आए, यह साइड इफेक्ट है। ये किसी प्रकार का नुकसान नहीं करते, इसे टेबलेट लेना बंद करते हैं तो अपने आप ही गायब हो जाते हैं, इससे परेशान नहीं हो। लेकिन इसके अलावा कोई दूसरी प्रॉब्लम आपको लगे तो तुरंत ही अपने डॉक्टर से मिले, जिससे कि इस टेबलेट को बंद करके कोई दूसरी दवा आपको दी जा सके।
अब अगर इस टेबलेट की डोजेस के बारे में जानते हैं, कितनी मात्रा में दिया जाता है, किस तरह इसको लेना चाहिए, कितने लंबे समय तक लेना चाहिए, तो इसकी जो डोज होती है एज के अकॉर्डिंग दी जाती है और रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग दी जाती है। जो जनरल डोज है उसे हम जान लेते हैं। जनरल डोज में एक टेबलेट प्रतिदिन व्यक्ति को दी जाती है और यह टेबलेट 10 दिन से लगाकर 15 दिन, कभी कभार महीने भर भी दी जाती है, जिससे अच्छा रिजल्ट मिल जाता है। और किसी व्यक्ति में बहुत ही ज़्यादा कमजोरी है या किसी प्रकार की समस्या से बहुत ज़्यादा जूझ रहे हैं तो उस समय शॉर्ट टाइम के लिए सुबह शाम एक एक टेबलेट दी जाएगी, जैसे 5 से 10 दिन के लिए, और उसके बाद में रेगुलर एक टेबलेट उसे रख दिया जाएगा। और इस टेबलेट को खाने के पहले तथा खाने के बाद दोनों ही समय में ले सकते हैं, क्योंकि multivitamin tablet कोई इसी तरह की प्रॉब्लम नहीं करती है। साथ ही यदि कोई व्यक्ति है जो हेयर फॉल के लिए या स्टेमिना बढ़ाने के लिए ले रहे हैं, कोई व्यक्ति है जो 50 की उम्र के बाद में या डायबिटीज़ के पेशेंट है, ये बड़ी बीमारी वाले पेशेंट है, ज़्यादा रिकवरी वाले पेशेंट है, उनको यह टेबलेट 2 महीने, 3 महीने, 6 महीने भी लगातार दी जा सकती है, किसी प्रकार की समस्या नहीं है। और विटामिन की सबसे बड़ी खासियत होती है, अगर आपके शरीर में ज़्यादा हो जाएंगे तो आपकी यूरिन की सहायता से बाहर निकल जाएंगे, तो कोई नुकसान भी ये नहीं करते। इस टेबलेट को आप किसी भी उम्र के मरीज को, बच्चे को, वयस्क को, बूढ़े को दे सकते हैं। साथ ही प्रेगनेंसी में भी इसे बताया गया, प्रेगनेंसी में डॉक्टर द्वारा कई बार इसे एडवाइस किया जाता है। तो दोस्तों ये कंप्लीट जानकारी थी multivitamin tablet के बारे में। उम्मीद करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आप तक पहुंची होगी और वीडियो आपको जोर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो जोर से लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको share करें जो किसी और के भी काम आए। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learnaboutmedicine को subscribe नहीं किया हो तो नीचे दिए गए बटन को दबाकर जोर से subscribe कर दें, जो पास में बेल आइकन इसे जरूर दबाएं, जिससे कि आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मेरे सभी वीडियो आप मुफ्त में देख सके। आप थे अपने दोस्त मोहित आदिज के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learnaboutmedicine। Thank you friends, take care and be careful medicine users.